Hello students, हम आपके अंतरास्टे राजनेती सब्जेक्ट के चप्टर गुट निर्पिक्ष्टा के बारे में बात कर रहे थे इससे पहले हमने गुट निर्पिक्ष्टा कहते हासिक विखास देखा कि कैसे इसके पहले सम्मेलन में सिर्फ 25 कंट्रीज थे इसके बाद धीरे धीरे इसका नंबर बढ़ता गया और आज 120 कंट्रीज हैं इसका फर्स्ट जो सम्मेलन था सिखर सम्मेलन जोकी 1961 में बेल्ग्रेट में हुआ था 1956 में नहरू नासिरो टीटो ने गुट निर्पिक्ष्टा को अंतरास्टे आधार प्रदान किया था सिख्धान्तिक रूप से 1961 में बेल्ग्रेट में एक सिखर सम्मेलन का आयोजन हुआ उसके बाद से इसके ठारों ने सम्मेलन हो चुके हैं तो ये इसका इतिहासिक विकास था उसके बाद हमने देखा कि शीतियूत की समापती हो गई उसके बाद कई विक्सित जास्ट थे कहने लगे कि अब इसकी ओचित्य नहीं है ये एक बेईमानी है लोगों मतलब जो डवलपिंग कंट्रीज हैं इन्होंने विभिन माशक्तियों से अपने रास्ट्रेट को साथने के लिए इसको अभी भरकरार रख रखा है लेकिन हमने देखा कि ये भी इमानी नहीं है फिल हाल भी कुट निर्बेक्ष्टा की अशक्ति संतुलन के लिए आफशक्ता है इसकी संग्या निरंतर बढ़ रही है इससे इसके ओचित्य का पता चलता है ये सेंग्त राष्ट्र संग के सिध्धानतों में विश्वास करता है जो सेंग्त राष्ट्र संग के सिध्धानत है वही कुट निर्बेक्ष्टा के सिध्धानत है तो इसलिए से उत्राश्च संग्य उदेश्यों की पूर्टी करवाने में इसका सहयोग निवारी है ये शांती पुन सहस्तित्वी की निती में विश्वास करता है जो आज के पर्मानुई यूख है उसमें तेंत आपशिक है ये शाystem को बढ़ावा देता है शाystem करता है तो इससे विश्वेशांती का अधार सुद्रिड होता है यह है उपनि वेश्वाद और सम्राज्य वाद के किसी भी रूप का विरोधी है इससे राष्टरवाद की भावना का विकास होता है और प्रतेक देश को स्वतंत्र विदेश नीती का निर्मान करने वे संचालन करने में मदद मिलती है यह विश्व बंदुत्व की भामना पर आधारित है इससे जो संकीन रास्ट्रे हित हैं वो अंतरास्ट्रे हितों के साथ मिला दिये चाते हैं इससे विश्व संगठनों की भूमेका में रदी होती है तो यह हमने देखा कि आज भी गुट निर्पेक्ष आंदोलन है वो प्रासंगी कब बना हुआ है आज के लक्षर में हम कवर करेंगे कि इसकी प्रमुख उपलब्दियां क्या क्या रही है विभिन गुट निर्पेक्ष सम्मेलनों में अलग-अलग विश्यों पर व्यापक चर्चा की गई और उनकी दिशा में सकारात्मक प्रियास भी किये गए निर्गुट शिखर सम्मेलनों के कुछ सकारात्मक परिणाम निकले जो की है पहला अंतरास्टिय सहीओग में व्यदी गुट निर्पेक्ष आंदोलन में अंतरास्टिय सहीओग को बढ़ावा देने की दिशा में महत्वपूर्ण प्रियास किये गए गुट निर्पेक्ष देशों ने आपसे जगडों को पारसपरिक सहमती से सुलजाने के प्रयास किये और महाशक्तियों को भी इसी आधार पर कारे करने के लिए प्रयरित किया इससे अंतरास्ट्रे सहयोग की भावना को बल मिला तो हमने देखा कि विभी ने जो सिखर सम्मिलन हुए उसमें गुट निर्पेक्ष अंदोलनक में अंतरास्ट्रे सहयोग को बढ़ावा देने की दिशा में प्रयास किये गए इन्होंने कहा कि हम आपसी जगड़ों को पारसपरिक समझोते से या सहमदी से सुलजाने का प्रयास करेंगे और माश्रक्तियों को भी कहा कि आप भी स्यधार पर कारे कीजिए उनको प्रयरित किया तो इससे अंतरास्ट्रे सहयोग को बढ़ावा मिला दूसरा शीत युद को गरम युद में बदलने से रोकना हमने देखा था कि गुट निर्पेक्ष आंदोलन की स्थापना दोनों गुटों से या फिर इनकी जो सैनिक गुट थे, सैनिक संधियों थे संधियों नोंने बनाई थी महाशक्तियों ने से प्रथक रहे कर अपनी स्वतंत्र विदेश नीती का पालन करना और विश्व समस्याओं को निश्पक्ष भाव से देख कर जो सही है उसका पक्ष लेना और गलत की खिलाफ आवाज उठाना यही गुट निर्पेक्ष आंदोलन का मकसद था यही इसलिए गुट निर्पेक्ष आंदोलन बनाया गया था तो इसने क्या क्या कि शीत युद को गरम युद में बदलने से रोका गुट निर्पेक्ष देशों ने निरंतर शीत युद के तनाव को कम करने के प्रयास किये इससे विश्व में तीसरे विश्व युद के होने की संभावने शिन हुई गुट नेपेश देशों ने गुटों की राजनिती से दूर रहकर किसी गुट को अधिक शक्तिशाली नहीं होने देने का भरसक प्रयास किया इन देशों ने दोनों महाशक्तियों के मनों में व्याप्त ऐ विश्वास की भावना को दूर करने के पूरे प्रयास किये इससे अंतरा स्ट्रे शान्ती की संभावना प्रयबल हो गई और शीत यूद गरम यूद में तबदिल होने से बच गया इन्होंने एक बैलेंस पावर बैलेंसिंग का काम किया दोनों गुटों के बीच रहकर जो सही था उसका पक्ष लिया और गरत के खिलाफ आवाज उठाई दोनों महाशक्तियों के मन मुटाव को खतम करने का प्रयास भी किया गया तो इससे इन्होंने क्या क्या शीत यूद को शांति पुन ढंक से हल करने के लिए सही योग दिया इन देशोंने या तो युद्ध को टाल दिया या उसका समधान कराने में मदद की इन्होंने इंडोचीन संघर्ष स्वेज नहर शंकट कोरिया संकट आदि के दोरान नयचीत भूमिका निभाई इससे गतिरोध कम हु कि लिए हर संभव तो यास कि दो ՟े06 संकट आई को अर्सी नहर संकट आए इसके बारे में में आगे डिटेल में पढ़ेंगे कि उतरी कोरिया और दक्षनिकोरिया के भीच में प्रोक्सी वार छिट गी थी जिसमें उत्री कोरिया का समर्थन सोविय hem changed एक तरह से वह लड़ाई तो उत्री कोरिया और द्धिर्ट कोरिया भुवारे के बीच थी लेकिन वह प्रॉक्सि वार्ट थी बिट्विजज विर्ट संगेंड स कोशिश की स्वेज नहर संकषब कर था जो बृटेञ ने स्वेज नहर का अगेरा ने इसको विरोध किया, आकरमन करने की चेस्टा की, लेकिन उसके बाद इन्होंने इसमें भी मंतिश्टा की, तो उसके बाद हम ये नेक्स रेप्टर्स में देखेंगे कि डिटेल में कि ये क्या-क्या संकड थे और इनकी बीच में इनकी सोलुशन कैसे निकले या फ अपनी वचन बदता को दोहराया, भारत ने विश्व श्यान्ती को मजबूत बनाने के लिए जो पंच्छिल के सिधान्त रखे थे, उनको विश्व के अधिकतर देशो द्वारा सरहाया गया, भारत ने पंच्छिल सिधान्त रखे थे भारत और चाहिना के बीच में भी हमती से सुलजाना आधी सिधान्त रखे गए थे, तो इसमें क्या था कि विश्व श्यान्ती को बढ़ावा दिया गया था और विवादों का जो निप्तारा था, वो श्यान्ती पून धंग से सुलजानी के बारे में बात की गई थी, अना करमन करने की बात की गी थी कि पहल आकरमन नहीं किया जाएगा, तो ये पंचल के जो सिधान्त भारत ने रखे उसको विश्व के अधिकतर देशों द्वारा सराय गया, उसके द्वारा रखे गए आनविक सस्त्रों के परिक्षन संबंदी सुझाव, 1963 में आनशिक परिक्षन प्रतिवन संदी के रूप में अ अधार पर ही अपने अंतरास्टे संबंदों का संचालन किया, इससे उनकी स्योंक्त रास्टर संग के प्रति निष्ठा में व्रदी हुई, सभी गुट निर्पेक्ष देशों ने स्योंक्त रास्टर संग के सदस्ता ग्रहांड करके उसके प्रयासों को सफल बनाया, गुट चता नई अंतरास्ट्र ये अर्थ वैस्था की मांग गुटनिर्पेक्ष देशों ने विक्सित देशों का ध्यानी सोराकरिस्थ किया कि वर्तमान विष्वय्वैस्था करिब देशों के हितकी पोषक नहीं है आज वैश्वी करन की प्रिक्रिया का लाप राप्त करने के लिए इसका नए सीरे से गठन करने की आवशकता है इन देशों ने 1974 में स्युक्त रास्टर महा सभा के अदिवेशन में नई अंतरास्ट यर्थ व्यवस्था इस्थापित करने की घोशना का प्रस्ताव पास कराया उनकी इस मांग ने विक्सित रास्टों को सोचने के लिए मजबूर कर दिया कि सन्युक्त रास्टर महा सभा में नई अंतरास्ट यर्थ व्यवस्था इस्थापित करने की घोशना का प्रस्ताव पास कराया सात्वा दक्षिन-दक्षिन सहयोग में व्रदी 1976 में कोलम्बो सिखर समेलन में गुट निर्पिक्ष देशों ने पारस्टरिक आर्थिक सहयोग को बढ़ावा देने का अहवान किया इसी के चलते हैं दक्षिन-दक्षिन सहयोग की शुरुवात हुई जो आज विकाशील देशों के पारस्परिक आर्थिक सहयोग में व्रदी के लिए आफशिक्ता बन गया है दक्षिन-दक्षिन सहयोग का मतलब सहयोग बिट्वीन कोपरेशन बेट्विन डवलपिंग कांट्रिसन जो डवलक्ट कंट्रीज है वो जनले उत्तर में मानी जाती है जो डवलपिंग कंट्रीज है जो अपनी वेश्वात है वो स्वतंत हुए थे तो वो डवलपिंग कंट्रीज discussion में developing countries का सहयोग परस पर आर्थिक सहयोग में व्रिदी के आवशेक्ता बन गया है अब गरीब रास्ट्रों के पास आर्थिक विकास के लिए दक्षिन दक्षिन सहयोग की बात प्रमुख मुद्धा बन गई है यह गुटनिपेक्ष आंदोलन की प्रमुख पलब्दी कही जा स सकता है कि गुटनिपेक्ष देशों ने शीतियुत के तनाओं को कम करके तीसरे विश्वयूत की संभावनों को छिंख किया है इसने अंतरास्ट्रे संगर्शों को टालने में पूरी मदद की है इसने नीश अस्त्रीकरण के प्रयास करके विश्वशान्ती को मजबूत बना मैं तो उनके अलोच चुना किया है ये तो इसकी प्रमुख उप्लब्दिया जाते प्रमुख उप्लब्दिया थी जैसे कि दक्षिन दक्षिन सयोग में व्रदियान इं आपस में नए ρत अ मांग की है इनों निश्व शान्ति चान्थार है संगर्षों को टाला है और यह कई बार अंतराश्टी सरीयोग में व्रदी हुई है और नेन पॉइंट ना शीत युद को गरम युद में परिवर्थित होने से इन्होंने रोका है फिर भी आलोचक इसकी आलोचनाय करते हैं इसे एप्रसंगिक मानकर इसे महतविन आंदोलन की संगया देते हैं तो उनके पीछे की क्या तर्ख है कि क्या गुट निर पे एक आंदोलन की विफलताएं रही हैं जिनके लिए वैसा बोलते हैं वो हम नेक्स लेक्चर में कवर करे हैं लिएर में जिए विएर गीकि झालोचक में जिए झालोचनाय की विएलताएं देज देंजेंगे बादेगी प्रसंपनाय की टारोचनाय के विएर में चेज़।